हेलो दोस्तों, किड्स बारबी शो में आपका स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, ये है Tina का घर और यहाँ पर अभी सुबह सुबह का टाइम है और यहाँ पर सभी लोग अभी सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और यहाँ पर सभी लोग सो रहे होते हैं और तभी दादाजी की आंख खुल जाती है। और ये सुबह हो गई, अभी तो चिंकी की दादी सो रही हैं और यहाँ पर अभी सभी लोग सो रहे हैं। अरे मैं कितनी जल्दी उठ गया, अरे मेरी गांव में आदत है ना सुबह उठने की, इसलिए मेरी आंख खुल गई। चलो अच्छा, ये लोग सब सो रही हैं, मैं चलता हूँ कुछ लेकर आता हूँ बच्चों के लिए बाहर से खाने का। और यहाँ पर गैया जोर जोर से चिल्लाने लगती है। अरे चिंकी के पापा चले जाइए ना, गैया को चारा दे दीजिए, देखो ना कितनी देर से चिल्ला रही है, उठ जाइए ना चिंकी के पापा। अरे भाई मुझे नींद आ रही है, उठ के चली जाओ ना, सुबह ही हो गई, अब तो नाश्ता बनाने का भी टाइम हो गया है। अरे तुम्हें नहीं पता घर में बाबूजी आए हैं, उठो जल्दी से सुबह नाश्ता बना दो, नहीं तो क्या बोलेंगे बाबूजी, मेरी बहू कैसी है, कितनी देर तक सोती है। ठीक है मैं बस दस मिनट में उठ जाऊंगा, जाके गैया को चारा दे दो तुम। अरे मैं तो भूल ही गई थी बाबूजी आए हैं घर पर। अरे बाप रे, मैं तो शाम को सोच कर सोई थी मैं सुबह ही उठ जाऊंगी, नहीं तो बाबूजी क्या बोलेंगे, कितनी देर तक मेरी बहू सोती है। चलो जल्दी से गैया को चारा दे देती हूँ। अरे गैया के पास तो चारा बिल्कुल भी नहीं है, बस गैया दो मिनट रुको, ला रही हूँ चारा। चलो जल्दी से दे देती हूँ, फिर नाश्ता बनाऊंगी। अरे मेरी प्यारी गैया तुम कितनी अच्छी हो, अगर तुम नहीं जगाती तो आज मेरी आंख भी नहीं खुलती। अरे जानवर को भी सुबह सुबह भूख लग जाती है, लेकिन मेरी गैया तो बहुत अच्छी है। गैया अच्छे से खा लेना। अरे चलो जल्दी से चाय बना देती हूँ, बाबूजी को तो सुबह ही सुबह चाय पीना है ना। चलो भाई जल्दी से बना देती हूँ चाय। अभी राहुल उठने लगता है। अरे आज मेरे बाबूजी घर में आए, कितना अच्छा लग रहा है। अरे Tina बाबूजी के लिए अच्छा अच्छा नाश्ता बनाओ भाई, मेरे बाबूजी बहुत दिन में घर आए हैं। चलो माँ जी इतनी देर हो गई, माँ जी भी नहीं उठी, चलो देखता हूँ। अरे कितने आराम से तीनों बच्चे मेरे सो रहे हैं, चलो मैं माँ जी को देख लेता हूँ। चलो बाबूजी को भी उठा देता हूँ। अरे बाबूजी तो यहीं पर लेटे हुए थे शाम को, कहाँ चले गए? अरे लगता है वॉशरूम गए होंगे, क्योंकि उनको सुबह सुबह की आदत रहती है। माँ जी, माँ जी उठिए, क्या हो गया, आपकी तबीयत ठीक नहीं है क्या? हाँ बेटा, शाम को वहाँ से आई थी ना घर देखकर, बहुत थक गई थी, पैरों में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, अभी तो मुझसे उठा भी नहीं जा रहा, पूरा बदन टूट रहा है, पता नहीं कैसा हो रहा है, पूरे कंधों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है बेटा। अरे देखता हूँ माँ जी, बुखार तो नहीं है। अरे बाप रे माँ जी, आपको तो बहुत तेज़ बुखार है, इसलिए तो आपका बदन लगता है टूट रहा है। अरे बस पाँच मिनट रुकिए माँ जी, मैं डॉक्टर को बुला कर लाता हूँ, Tina से बता देता हूँ। Tina, Tina, माँ जी की देखो बहुत तेज़ बुखार है, मैं जा रहा हूँ बुलाने डॉक्टर को। अरे भाई जल्दी से लेकर आता हूँ, वायरल बुखार बहुत ज़्यादा चल रहा है। अरे ये क्या हो गया माँ जी को, अभी तक तो अच्छी थी कल तक, अचानक बाबूजी को देखकर लगता है बीमार हो गई हैं।
चलो भाई पूछ लेती हूँ, नहीं तो बोलेंगे कि मुझसे पूछने भी नहीं आई मेरी तबीयत। माँ जी क्या हो गया आपको, बुखार आ गया क्या? अरे हाँ टीना बहू, पता नहीं क्या हो गया, इतना ज़्यादा बदन टूट रहा है कि मैं कुछ बता नहीं सकती बेटा। हाँ माँ जी, आजकल वायरल बुखार भी चल रहा है ना, लगता है इसलिए आपको भी बुखार आ गया। अरे हाँ माँ जी, आप गई थी ना कल घर देखने, तो आपके पैरों में वो दर्द हो रहा है, इसी वजह से लगता है। अरे वो पैरों की दर्द तो जो है है बेटा, लेकिन मेरे सर में, मेरे बदन में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अरे माँ जी, बाबूजी कहाँ चले गए? मैंने चाय बना दिया है। अरे टीना बहू, मुझे नहीं पता, मैं तो सो रही थी। सुबह सुबह इनकी आदत है ना टहलने की, लगता बाहर चले गए टहलने। अच्छा ठीक है माँ जी, मैं जब तक नाश्ता तैयार कर देती हूँ। और फिर तभी टीना के ससुर आ जाते हैं घर में। अरे बच्चों देखो, मैं बहुत अच्छी चीज़ लेकर आया हूँ तुम लोगों के लिए। अरे ये क्या, बच्चे लोग अभी तक सो रहे हैं? चलो जगाता हूँ बच्चों को। अरे बच्चों बच्चों उठो, देखो मैं तुम लोगों के लिए क्या लेकर आया हूँ, बहुत अच्छी चीज़ लेकर आया हूँ, उठो बच्चों। अरे उठो उठो, दादाजी कुछ लेकर आए हैं, चलो चलो जल्दी से देखते हैं दादाजी क्या लेकर आए हो आप। अरे क्या लेकर आए हैं बच्चों को? अरे क्या हो गया आपको, तबीयत ठीक नहीं है क्या? अभी तो कल ठीक थी, क्या हो गया अचानक? अरे पता नहीं क्या हो गया, सर में पूरे बदन में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अभी बेटे ने देखा था तो बुखार भी चढ़ा है, डॉक्टर को बुलाने गया है वो। अरे चिंकी की दादी, मुझे तो लगता है तुम्हारे वायरल बुखार आ गया है क्या? अभी बहुत ज़्यादा वायरल बुखार चल रहा है ना। अरे वो मैं बच्चों के लिए सोचा सुबह सुबह अंदर सा लेकर आऊँ। अरे मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे, ताज़े ताज़े निकल रहे थे। तुम्हें खाना हो तो बताओ, मैं लेकर आऊँ तुम्हारे लिए। अरे नहीं, मेरा कुछ खाने का मन नहीं कर रहा, जब मैं खाऊंगी तो बता दूंगी। दादाजी खोलिए ना जल्दी से, क्या लेकर आए आप? मुझे देखना है इसमें क्या है। दादाजी खोलिए जल्दी से। दादाजी मुझे भी खाना है, मुझे भी खाना है, जल्दी से खोलिए इसको। अरे जल्दी से निकाल दीजिए ना, बच्चों को बहुत परेशान है बच्चे, क्या लेकर आए हैं आप, जल्दी से दिखा दीजिए। चिंकी की दादी बस निकाल रहा हूँ। अरे बच्चों बस एक मिनट रुको, मैं इसको निकाल के देता हूँ तुम लोगों को। लो बच्चों मैंने निकाल दिया, बहुत ही टेस्टी है, खाओ तो मज़ा ही आ जाएगा तुम लोगों को। अरे दादाजी आप पूड़ियाँ क्यों लेकर आए हैं? मम्मी पूड़ियाँ तो घर में बना देती हैं। अरे बेटा ये वो पूड़ियाँ नहीं है, ये मीठी पूड़ियाँ हैं, ये बाहर ही से बनती है, घर में नहीं बन पाती अच्छी। अरे इनको खाकर तो देखो, बहुत मज़ा आएगा तुम लोगों को। अच्छा ठीक है दादाजी, आप बोल रहे हैं तो मैं खाकर देखती हूँ, मैंने तो इसे कभी नहीं खाया। हम्म दादाजी ये तो बहुत टेस्टी है, मुझे भी खिलाओ, मुझे भी खिलाओ। अरे हाँ हाँ तुम्हें भी खिला रहे हैं। अरे दादाजी ये तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी, मैंने भी कभी नहीं खाई। अरे मैं भी चेक करती हूँ। अरे वाह ये तो कितनी टेस्टी है, ये तो मैंने कभी नहीं खाई। दादाजी आपने बहुत अच्छा किया, इतनी अच्छी पूड़ियाँ लेकर आए। बच्चों तुम लोगों को ये पूड़ियाँ पसंद आई ना? हाँ दादाजी ये तो बहुत अच्छी पूड़ियाँ हैं, ऐसी पूड़ियाँ तो मम्मी नहीं बनाती घर में।
अरे चिंकी की दादी कितनी देर हो गई, मुझे तो लगता है तुम्हें हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा, अभी तो डॉक्टर को लेकर भी नहीं आया ये। दोस्तों यहाँ पर बच्चे अनरसा खा रहे होते हैं और यहाँ पर टीना किचन में सब्जी बना रही होती है। दोस्तों टीना की सास को अभी तक डॉक्टर देखने नहीं आया, लगता है कल हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा क्या। दोस्तों आगे की कहानी मेरी जरूर देखिए। दोस्तों आज की कहानी मेरी कैसी लगी? अगर मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank for watching.